हेलो फ्रेंड्स मैं साउजन और आप देखरें समाज कबर है निडे विनियोज आज मैं आपके लिए एक ऐसी खबर लाया हूं जिसके बाद आप खुशी सब फूले ना समाएंगे अगर आपके पास कोई भी कंपडर की प्रॉब्लम है आपको नया कंपडर चाहिए नया 69025411 अगर आपको इनसे कोई भी काम है तो आप इनसे संपर करें यह आपकी मदद जरूर करेंगे तो चलिए आज की हमारी न्यूज की तरफ बढ़ते हैं दिल्ली को लेकर मोधी का खतरनाक प्लैन चलिए देखते हैं वीडियो आज नेशनल कैपिटल सिविल सर्विसेज ऑथौरिटी की पहली मीटिंग हुई लेकिन ये निरने पहला नहीं था मैं थोड़ा सबस्पे करूंगा पहली मीटिंग हुई यह पूरा का पूरा जो ऑडिनेंस है पहले हमें समझना पड़ेगा इस ऑडिनेंस के जरीये केंद्र सरकार ने किस तरह से शातिर तरीके से दि दिल्ली में तीन बार चुनाव हारने के बाद दिल्ली सरकार के उपर कबजा करने की कोशिश की है. उन्होंने कई ऐसे प्रोविजेंज इसके अंदर लिखे हैं अध्यादेश के अंदर जिसके जरिये अजर ये मंत्री और मुख्य मंत्री जो चुनी हुई सरकार है जो चुनी हुई कैबिनेट है उसके उपर हर जगे इन्होंने एक अफसर को बिठा दिया अब डिपार्टमेंट्स में मंत्री की नहीं चलेगी अफसर की चलेगी अफसर को मंत्री का बॉस बना दिया कैबिनेट के अंदर कैबिनेट की नहीं चलेगी चीफ सेकरेटरी की और लजी की चलेगी उसके उपर उन्होंने चीफ सेकरेटरी को बिठा दिया एक ये कहने को एक authority बना दी, authority के अंदर दो अफसर केंदर सरकार के होंगे और एक मुख्यमंत्री होगा, तो इसके अंदर मुख्यमंत्री के ओपर दो अफसरों को बिठा दिया, तो हर जगे इन्होंने अफसर शाही को सारा कंट्रोल दे दिया और अफसर शाही केंदर सरकार कंट्रोल करेगी अफसरों के ओपर केंदर सरकार का कंट्रोल होगा सर्विसिज के जरी और विजलेंस के जरी है तो एक तरह से केंद्र सरकार, दिल्ली सरकार को अफसरों के जरीए चलाना चाहती है, हमारा देश एक जनतंत्र है, भारत एक जनतंत्र है, और समविधान भारत का समविधान की मूल आत्मा यही है कि हम एक जनतंत्र हैं, जनता सरकार चुनती है और उस सरकार को काम करने के सारे अधिकार होते हैं और वो सरकार चुनी हुई सरकार अफसरों के जरीए काम करती है वो अफसर चुनी हुई सरकार को रिपोर्ट करते हैं ये शायद दुनिया के इतिहास में पहली बार भारती जंता पार्टी ने ऐसा शड्यंतर रह चाया कि अब अफसर जो है वो चुनी हुई सरकार के ऊपर होंगे क्यों कि उन अफसरों के ऊपर केंदर सरकार का कंट्रोल है केंदर सरकार उन अफसरों को कंट्रोल करती है किसी को भी ट्रांसफर कर सकती है किसी को सस्पेंड कर सकती है कि अफसरों के ऊपर केंदर सरकार का कंट्रोल है और अफसर जो है मंत्रियों के ऊप तो ये बहाना मारके कि वो आदेश सही नहीं है, वो अफसर आदेश मानने से इंकार कर सकता है। सरकार कैसे चलेगी ऐसे? हम मान लोग कहते हैं कि दो स्कूल बनाने हैं, अफसर कहते हैं इस दिल्ली में स्कूलों की जरूरत नहीं है। अगर अफसर लिक देश दिल्ली में स्कूलों की जरूरत नहीं है, तो स्कूल नहीं बनेंगे। हम मानलो कहते हैं कि महला क्लिनिक सौ और बनने चाहिए, चुनी होई सरकार कहती है, हम तो जनता में घुमते हैं, हम कहते हैं जनता मांग रही है, इस इलाके में करोलबाग में महला क्लिनिक बनाओ, अफसर कहते हैं करोलबाग में महला क्लिनिक की जरूरत नहीं है, बस फिर महल अफसर को power देती, cabinet जितने निरने लेगी, cabinet मतलब supreme body, चुनी हुई सरकार की supreme body जिसमें सारे mantri होते हैं, मुख्यमंतर उसका ध्यक्ष होता है, तो cabinet जो भी निरने लेगी, वह निरने सही है कि गलती है चीफ सेक्रेटरी डिसाइड करेगा, तो चीव सेक्रेटरी डिसाइड करेगा कैबिनिट ने निर्ने सही लिया के गलत लिया और फिर वो LG को recommend करेगा LG उस पे कैबिनिट के किसी भी निर्ने को पलट सकता है यह तो समविधान में भी नहीं दे रखा कि LG किसी भी निर्ने को पलट सकता है इन्होंने नया एक सम्विधान बन बदल दिया और ये authority बनाई है कि authority के अंदर मुख्यमंत्री बैठेगा मुख्यमंत्री के सर पे दो officer बैठेंगे तो ये एक बहुत बड़ा शड्यंत्र है authority की जो meeting है authority कितना futile exercise है इससे आप समच सकते हो ये पहली meeting हुई इसके पहले एक file आई मेरे पास 15 दिन पहले last week of may में उस file में वो एक officer को suspend करना चाहते थे उसको file को पढ़ने के बाद मेरी 3-4 queries थी clarifications थे तो मैंने file पे लिखा कि ये 3-4 मेरे clarifications है और इनका जवाब दिया जाए उसके बाद मैं बताऊंगा कि meeting किस दिन होगी कितने बज़े होगी और कहां होगी वो 3-4 clarifications questions मैंने लिखके file पे भेजे वो file मेरे पास फिर वापस नहीं आई वो file सीधे LG के पास चली गई और उस file पे लिखा गया कि authority के तीन member में से 2 members की सहमती हो गई है एक member की सहमती नहीं है इसलिए इसको अप्रूव को तो वो तो हमेशा ही उन दोनों की सहमती है वो तो दोनों के अंदर सरकार के officers हैं और मैं ही उसमें अकेला हूँ तो मतलब मैं अगर कोई उस meeting के अंदर query भी करता हूँ clarification भी मांगता हूँ तो मेरी clarification के जवाब भी देने की ज़रूरत नहीं है तो वो LG साब के पास उन्होंने file भेल जी LG साब ने लिख दिया कि officer को suspend कर दिया जाए officer को suspend कर दिया गया मेरे पास ना उपर जाते time file आई ना नीचे जाते time file आई मेरे पास नो जब file हैं वहने उस पर query रेज की और query के बिना जवाब दिया उन्होंने LG से approval फिर धारिटी की जुरूरत किया यार तो यह दिखाता है यह सारी चीज़े हम Supreme Court लेके जाएंगे और हमें पूरी उमीद है Supreme Court से भी उमीद है कि अगर Supreme Court में भी मिलेगी राहत मिलेगी और अगर राज्यसभा में संसद में भी लाता है तो उसको जीतने नहीं देगा आज एक मुद्दा था जिसमें एक officer के ऊपर कुछ disciplinary proceedings थी उसने यह forensic lab में कुछ गडबड की थी उस पे वो black and white मुद्दा था उसमें तीनों की सहमती थी कि इसको suspend कर इसके कि खिलाफ disability proceeding शुरू की जाए पिछली वाली जो meeting थी उसमें मैंने जैसे बताया मेरे पास फाइल आई कि इस officer को suspend किया जाए मैंने का कि इसको क्यों suspend किया जाए इसके लिए तीन clarification मैंने मंगी वो तीन clarification का जवाब देना चाहिए था कि यह यह कारण है वो तीन clarification के जवाब देने की बजाए उन्होंने फाइल सीधे LG को बेज दी कि authority के तीन सदस्यों में से दो सदस्य तयार है वो दोनों तो उनके अफसर है अपनी उन दोनों ने साइन कर दिये मुख्यमंत्री की इनको जुरूरत ही नहीं है जनतंत्र गया जनतंत्र की ऐसी तैसी पूरे दिल्ली के अंदर पहली बार हो रहा है जो इतने बड़े संडे का दिन था ना साइथ संडे को चार मर्डर एक साथ दिल्ली के अंदर हुए पूरे मैं लोगों से मिलता रहता हूं दिल्ली के लोगों के मन में दहशत है और मैंने LG साब को लिखा है कि कुछ करें LG बाजे भी करें दुनों मिल के दिल्ली के लॉइंड ओर्डर को सुधारे हैं जैसे दिल्ली ऑम ने हुए एड़ूकेशन ठीक कर दी हमारे पास जो जो छेतृत थे उन में से कई आइ प्षेतर ठीक कर दिये अगर आज लॉइन रॉडर पंजाब में हमारे पास लॉइन रॉडर पहली बार आया शुरू शुरू में आप ने देखा कि इतनी दिक्कत हुई क्यूकि वो पुरानी सरकारोंने कितना गंद मचा रखा था आज पंजाब लॉइन डॉर्डर के मामले में दिल्ली में टॉप क तो हमारे आज के समाचार नहीं पे खतम होते हैं और आपको ऐसे ही समाचार मिलने रहेंगे तो हमारे चानल समाचीघगे पर हिंदी दिविनियों के साथ जुड़े रहें तब तक ले जाए हिंद्ट